Hey guys, this is Shivani Verma and you welcome back to my YouTube channel. Guys, I received parcel today and it is from Amazon. This is a set of makeup brushes. मेरे कमेंट बॉक्स में बहुत कमेंट आ रहे थे कि मैं एक सही मेकअप ब्रशेस का रिव्यू डालूँ, सही मेकअप ब्रशेस सेट डालूँ। तो मैंने सोचा कि पार्सल से ही स्टार्टिंग से मैं आप लोगों के साथ ये मेकअप ब्रशेस को शेयर करती हूँ, ताकि आप भी पूरे अच्छे से आपको डिटेल मिले, जानकारी मिले, आप लोग भी अच्छे से देख पाओ कि इस ब्रशेस की क्या खासियत है, इसमें क्या खराबी है, क्या अच्छी है, कहीं ख़राब तो नहीं है। तो मैं आपके साथ ये शेयर करने वाली हूँ मेकअप ब्रशेस और बताने वाली हूँ कौन सा प्रोडक्ट में कौन सा मेकअप ब्रशेस सही रहता है। इसके लिए वीडियो को पूरे एंड तक देखें, बिना वीडियो को स्किप किए हुए, क्योंकि मैं पूरे डिटेल से बताने वाली हूँ, क्योंकि आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करा था तो मैं अच्छे से रिव्यू देने वाली हूँ। और अगर मेरे वीडियो पर आप आ ही गए हो तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ ही कर लीजिए बेल आइकन को हिट। और पीछे के जो भी नॉइजेज आ रहे हैं उन्हें प्लीज़ आप इग्नोर करो। तो मैं इसे करने वाली हूँ अनपैकिंग। चलिए इसे कट करते हैं। इसमें से मैंने इसको निकाला तो ये कुछ ऐसा पैकिंग है, आप देख सकते हो। पैकिंग बहुत ही अच्छा है, मुझे बहुत सही लगा। मुझे लगता है कि कोई भी ब्रशेस डैमेज नहीं हुआ होगा। तो इसे भी मैं हटाती हूँ। तो मैंने इस पॉलीथीन को भी हटा दिया। तो ये है ब्रश का बैग जिसमें ब्रशेस हैं। Wow, it's just amazing. Three layer of packing, बहुत ही पसंद आई मुझे इसकी पैकिंग। अब मैं इसमें से ब्रशेस निकालती हूँ और आपको वन बाय वन इसका डिटेल देती हूँ कि आप किस प्रोडक्ट में किस मेकअप ब्रशेस का यूज़ कर सकते हैं। नाउ ये सारे ब्रशेस हैं। वाओ, इनका ये इतना शाइनी है, ये ब्रश इतना सॉफ्ट है, ये आप देख सकते हो, इतना वाओ, it's so wonderful. में सारे ब्रशेस हैं बट एक ब्रश मिसिंग है, हाइलाइटर। हाइलाइटर का ब्रश मिसिंग है बट कोई बात नहीं, हम लोग इसमें ऐसे ही हाइलाइटर भी यूज़ कर सकते हैं ऐसे ब्रशेस से, क्योंकि हाइलाइटर हमें पतले में लगाना होता है तो इस ब्रश का भी यूज हो सकता है, इससे भी हो सकता है, ये भी पतला है, डोंट वरी, कोई बात नहीं। देखो गाइज, मैं ये बता दूं कि इससे हम ये जो पतले पतले ब्रशेस हैं इससे हम आई शेडो में यूज़ करेंगे, कंसीलर लगाना, ग्लिटर लगाना, सिमर लगाना, आई शेडो लगाना, तो हम ये सब सारे ब्रश का यूजेस करेंगे। मोटे वाले ब्रशेस का यूज़ नहीं करेंगे, उससे हम अदर प्रोडक्ट्स में यूज़ करेंगे, मैं आपको बताऊंगी। तो इससे जितनी आई शेडो मेकअप होती है, आईज मेकअप होती हैं, तो इस ब्रशेस को हम यूज़ करेंगे उसमें। ओके, now then हम यूज़ करेंगे इस ब्रश से हम लोग कॉन्टर यूज़ करेंगे, क्योंकि देखो साइड ये थोड़ा तिरछे में गया है तो हमारी नोज़ को भी तिरछे वाला ब्रश चाहिए होता है। जबकि एक और टाइप का आता है कॉन्टर यूज़ करने वाला ब्रश, बट वो उसमें नहीं दिया है, वो अलग से आता है, वो इस तरह के ब्रशेस में नहीं आता है। अगर आप चाहो तो वो भी परचेस कर सकते हो, मैं आपको वो भी शेयर करूँगी, बट इससे हम कॉन्टर यूज़ कर सकते हैं। फाउंडेशन के लिए मेरे कमेंट बॉक्स में पूछा गया था कि कौन सा सही रहेगा ब्रशेस, फाउंडेशन के लिए बेस्ट ब्रश कौन सा सही रहेगा, तो मैं आपको बता दूं कि फाउंडेशन के लिए ब्रश इसमें सही रहेगा ये ये ब्रशेस जो है, इस पे तो कुछ नंबर भी नहीं दिया है। तो ऐसा जो ब्रश होता है ये फाउंडेशन के लिए बहुत ही सही होता है, क्योंकि ये बराबर है और फेस पे बराबर लगेगा, तो इसलिए इस ब्रश को फाउंडेशन के लिए चूज़ करें। आप इन आप इन दोनों को भी काउंटर में यूज़ कर सकते हो। एक तो मैंने इसे बताया था ये भी, क्योंकि ये भी साइड से देखो तिरछा गया है, तो इन दोनों को भी काउंटर में आप यूज़ कर सकते हो, नो इशू। इसे आप इन दोनों से आप कंसीलर और फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो इन दोनों से। तो मैंने आपको सारी ब्रशेस का डिटेल बता दिया है। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और आपको कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपके मन में मेरे वीडियोस को लेकर या इस ब्रशेस को लेकर कोई भी कंफ्यूजन हो, तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगी अपने वीडियो के अकॉर्डिंग। ओके, इसका प्राइस आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो और इसका लिंक मैं आप लोग को शेयर कर दूंगी, तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना। तो now it's time to bye bye guys, मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे सपोर्ट करते रहिए, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और अपना ख्याल रखिए। Bye bye.